कुछ बोलने और तोड़ने में केबल एक पली लगता है, जबकि बनाने और वनाने में पूरा जीवन लग जाता है, प्रेम सदा माफी मागना पसंद करता है, और अहंकार सदा माफी सुनना पसंद करता है. जो भी अपना स्वाविमान की रख्षा करता है, उसका स्वाविमान हमेजा जिन्दा रहता है। खुद का स्वाविमान बचाए रखो, अपनी बजह से किसी को ठेश ना पहुचाओ, जो ग्यक्ति बुई आदत का सिपार होता है, वा खुदी स्वाविमान खो देता है, जब तो खुदा का स्वाविमान जिन्दा है, समझो बहुं चांद खुदी का करनदा है, आत्म सम्मान से कोई नहीं है बड़ा, इस चाहिए सामने कोई वेखो खड़ा, खुद को सम्मान दोगे, तभी तो दूसरों से सम्मान खाओगे, जो स्वाविमान को ठेश पहुचाता है, उसका सम्मान कोई नहीं करता है, जिसको स्वाविमान प्यारा है, उसका जीव अन्या अगर बढ़ानी है दुसरों के सामने खुद की रेस्पेक्ट तो खुद ही करनी होगी चेल्प रेस्पेक्ट ये बात तो सब लोगों की सच्ची है स्वाविमान के बिना जिन्दगी अधूरी है जो लोग दुसरों के सामने हाथ पहलाता है वो अपने ही स्वाविमान को ठेज में उचाता है इंसान का बड़ा या छोटा होना माइने नहीं रखता है उसका स्वाविमान सबसे ज्यादा माइने रखता है